तो मेरे घर पे बहुत सारी मलाई जम गई थी तो मैंने इसे घी बनाना बताया है आप लोगों को। ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल प्रोसेस है घी बनाने का मलाई से। इससे जो है ये बिल्कुल पाँच मिनट में जो आपकी मलाई से घी बनकर बिल्कुल रेडी हो जाता है और आपको कोई ज़्यादा झंझट करने की भी ज़रूरत नहीं है। आपको पहले इससे बटर अलग करना है और फिर बटर को आपको बस दो से तीन मिनट तक के लिए ही पकाना है और देखते ही देखते आपका घी जो है वो बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो मैंने इसमें क्या किया है, मैंने डेली जितना भी दूध आता है हमारे घर में और उस पर जो जितनी भी मलाई आती है वो मलाई मैंने एक एयर टाइट कंटेनर में जो है वो स्टोर करके फ्रीज़र में स्टोर कर लिया था। तो ये है दो हफ्ते की मलाई। आप डेली जितना भी मलाई आता है वो एक डब्बे में स्टोर कर लें और उसको फ्रीज़र में रख लें। और ये दो हफ्ते की मलाई है मेरी और इसको मैंने सुबह फ्रीज़र से निकाल लिया था। अभी भी ये हल्का ठंडा है तो अभी हमें इसका जो बटर है वो अलग कर लेना है। तो दो बातों का आपको ध्यान रखना है कि सीज़न का। तो अगर ये ठंडी का मौसम में आप बना रहे हैं ना, अभी जैसे ठंडी का टाइम है तो अभी अगर आप इसे बना रहे हैं तो आप इसमें नॉर्मल रूम टेम्परेचर का वाटर ऐड कीजिएगा। और अगर आप इसको समर्स में बना रहे हैं तो आप इसमें जो है बिल्कुल चिल्ड वाटर ऐड कीजिएगा। और देखिएगा आपके दूध से जो है वो बटर बिल्कुल अलग हो जाएगा। तो जार में मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है और ये मिक्सचर ऑन कर दिया है मैंने। तो आपको बस इसे दो से तीन सेकंड के लिए चलाना है, फिर ऑफ़ कर देना है, फिर से ऑन करना है और फिर ऑफ़ करना है। ऐसे आपको पाँच से छः बार ही करना है और उसके बाद ये बिल्कुल तैयार हो जाएगा। आपको हाई नहीं करना है, जो सबसे लो वाली स्पीड आती है ना वन पे तो आपको वन पे ही रखना है, फिर दो से तीन सेकंड के लिए स्टार्ट करना है, फिर ऑफ़ कर देना है। तो ऐसे आपको छः से सात बार ही करना पड़ेगा और उसके बाद ये देखिए, ये दूध से जो बटर है वो बिल्कुल अलग हो चुका है। ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए, ये बटर जो है ये बिल्कुल अलग हो चुका है और नीचे जो लिक्विड है वो भी बिल्कुल अलग हो चुका है। दोनों बिल्कुल सेपरेट हो चुके हैं। तो ये देखिए, ये पानी बिल्कुल पतला है और इसमें कोई मलाई नहीं है, सारी मलाई जितनी भी थी वो निकल कर आ चुकी है। तो बस आपको जो वेदर का है वो थोड़ा ध्यान रखना है। अगर आप इसको समर्स में बना रहे हैं तो बिल्कुल चिल्ड वाटर ऐड कीजिएगा और जब आप इसको विंटर्स में, जैसे अभी सर्दियां हैं तो अभी अगर आप इसको बना रहे होंगे तो आपको इसमें नॉर्मल टेम्परेचर का पानी ऐड करना है। और अगर आपके नॉर्मल टेम्परेचर पानी ऐड करने के बाद भी जो ये सेपरेट नहीं होता तो आपको विंटर्स में क्या करना है, हल्का सा इसमें लूक वार्म वाटर भी ऐड कर देना है अगर नहीं होता है रूम टेम्परेचर वाले पानी से तो। तो ये देखिए, मैं आपको दबा कर दिखाती हूँ। आपको मलाई जो है वो अलग कर लेना है और इसको अच्छे से निचोड़ निचोड़ कर इसके अंदर जितना भी लिक्विड है ना वो आपको सेपरेट कर लेना है। तो लिक्विड इसमें नहीं रहना चाहिए सारा। आप दोनों हाथों से दबा दबा कर इसके अंदर का लिक्विड अलग करेंगे तो ये सारा लिक्विड जो है ये अलग हो जाएगा। ये देखिए, ये एक बॉल बन चुका है। अब बाकी का जितना भी हमारा बचा हुआ है बटर उसको भी हम ऐसे ही अलग कर लेंगे।
तो ये देखिए, ये अलग कर लिया है मैंने और इसको भी मैं दबा दबा कर इसके अंदर जितना भी लिक्विड है उसे अलग कर लूँगी। तो ये हो चुका है हमारा। तो दो हफ्ते की मलाई से जो है वो हमारी दो बॉल्स बटर की बनके बिल्कुल रेडी हैं। और ये जो लिक्विड बचा है ना, तो इसे आप डिस्कार्ड बिल्कुल ना करें, इससे आप कढ़ी बना सकती हैं, इससे कढ़ी बहुत अच्छा बनता है। आप इसे आटा भी गूंद सकते हैं, रोटियां भी इससे बहुत अच्छी बनती हैं। तो बस यहाँ पे मैंने एक पैन गरम कर लिया है और उसके बाद ही मैंने इसमें जो बटर के दो बॉल्स थे वो ऐड कर देने हैं। आपको उसको मीडियम टू हाई फ्लेम में पकाते रहना है, कंटिन्यूसली हिलाते हुए पकाना है आपको, वरना ये नीचे लग जाता है। तो बटर में जो है ना वो थोड़ा जो दूध का पोर्शन है वो थोड़ा रह जाता है, तो इसीलिए बटर को आप ज़्यादा दिन तक स्टोर नहीं कर सकते। और स्टोर करना भी है तो आप उसको फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हैं। पर घी जो है वो बटर का एक क्लैरिफाइड वर्जन होता है, तो बटर को बस प्योर करने के बाद उससे घी बन जाता है। तो यही प्रोसेस हम यहाँ पे कर रहे हैं। आपको जो है वो बटर को अच्छे से पका लेना है और पकाने के बाद उसमें जितना भी खोया होता है ना वो जब तक ब्राउन ना हो जाए आपको तब तक इसे पकाना है। और इसमें मैंने तीन इलायची ऐड कर दी है। इलायची से इसका टेस्ट जो है वो खुशबू जो है वो बहुत अच्छा हो जाता है। आप ना चाहें तो ऐड ना भी करें, इससे कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। तो बस आपको इसको कंटिन्यूसली हिलाना पड़ेगा। और ये जो खोया आप देख रहे हैं ना अभी वाइट कलर का है, तो ये थोड़े ही देर में जो है ये ब्राउन हो जाएगा। आपको इसको कुछ देर पकाना पड़ेगा और पकाते पकाते ही आप देखेंगे कि वो जो खोया ऊपर तैर रहा था वो नीचे बैठ चुका है ब्राउन होकर। तो ये देखिए आपको दिख रहा होगा नीचे जो है वो बिल्कुल बैठ चुका है। तो बस ये घी जो है ये हमारी बनकर बिल्कुल तैयार है। आपको फ्लेम अभी ऑफ़ कर देना है और उसके बाद ये ठंडा हो जाएगा। फिर आपको इसको एक एयर टाइट, फिर आपको इसको एक ग्लास जार में निकाल लेना है। तो ये अभी गर्म ही थी, मैंने गरम गरम में ही इसे छान लिया है। तो आप थोड़ा इसको ठंडा कर लें और कलर जो है वो अभी थोड़ा आपको डार्क लग रहा होगा, पर आप इसको ठंडा कर लेंगे रूम, बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे रखिए और स्टोर भी आपको रूम टेम्परेचर पे ही करना है। और इसे छान कर बस आपको एक ग्लास बॉटल में इसको ट्रांसफ़र कर लेना है। और इससे जो खोया जो जितना सेपरेट हुआ है ना, जितना भी आपको खोया छान कर जो मिलेगा उसे आप बिल्कुल डिस्कार्ड ना करें, वो भी बहुत अच्छी लगती है खाने में। आप उसमें शक्कर ऐड करके खा सकते हैं, या फिर अगर आप कोई डिज़र्ट बना रहे होंगे, जैसे खीर बना रहे हैं या कोई पाइस बना रहे हैं, तो आप उसमें ऐड कर दीजिए, ये बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है उससे। तो आप उसे डिस्कार्ड बिल्कुल ना करें। बट अगर आपकी मलाई जो है वो एक महीने से ज़्यादा की है, बहुत ज़्यादा दिन की मलाई आपकी है, तो फिर आप उसे डिस्कार्ड कर दें, क्योंकि फिर।
थोड़ा कड़वा हो जाता है तो आप उसे डिस्कार्ड कर दें, उसको किसी भी चीज़ में यूज़ ना करें। तो ये देखिए घी जो है वो हमारी बिल्कुल बनके तैयार है, होममेड घी है हमारी। तो ये अभी आपको कलर इसलिए डार्क लग रहा है क्योंकि मैंने इसको गरम-गरम में ही ट्रांसफ़र कर लिया था। मैंने ठंडा होने का वेट नहीं किया, वीडियो बनाना था तो मैंने जल्दी जल्दी बस काम निपटा लिया। तो ये ठंडा होने के बाद इसका कलर जो है ये बिल्कुल मार्केट वाला हो जाता है। ये देखिए ठंडा होने के बाद इसका कलर जो है ये बिल्कुल मार्केट वाला हो जाता है, बट टेस्ट इसका मार्केट वाले घी से बहुत ज़्यादा बेटर होता है। तो आप भी इसे ज़रूर बनाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें।